जय हिंद दोस्तों, आज हम आपके इस लेक्चर में हम आपका पाठ निहित प्रश्न देखेंगे बच्चों। आपका क्वेश्चन 1.1 है। अब बच्चों 1.1 में आपका क्वेश्चन क्या कह रहा है, सबसे पहले हम उसको देख लेते हैं। तो कह रहा है बच्चों, एक तत्व का मोलर द्रव्यमान कितना है, दो दशमलव सात गुणे दस घाते माइनस दो के जी पर मोल है। मतलब इसका जो मोलर द्रव्यमान है क्या बच्चों, मोलर द्रव्यमान कितना दिया है, एम दो दशमलव सात और गुणे दस घाते माइनस टू के जी मोल, और यह चार सौ पाँच पी एम, पी एम मतलब बच्चों पिकोमीटर, पी एम मतलब पिकोमीटर लंबाई की भुजा वाली घनी एकक कोष्ठिका बनाता है। मतलब भुजा की लंबाई, भुजा की लंबाई जो ए दिया है बच्चों, क्या दे दिया है, 405 पिकोमीटर। कहने का मतलब बच्चों 405 गुणे दस घाते माइनस बारह मीटर। आपको पता है बच्चों एक पिकोमीटर बराबर दस घाते माइनस बारह मीटर। या बच्चों इसको हम क्या कर लें, अगर इसको बच्चों हम घात के रूप में चेंज करें तो फोर पॉइंट जीरो पाँच गुणे दस घाते दो गुणे दस घाते माइनस बारह, और इसको सॉल्व करेंगे तो फोर पॉइंट जीरो पाँच गुणे दस घाते माइनस दस मीटर। तो ये क्या निकला है बच्चों, आपके भुजा की लंबाई है। यदि उसका घनत्व बच्चों, घनत्व मतलब जो डेंसिटी दे रखी है वो दो दशमलव सात गुणे दस घाते तीन के जी मीटर क्यूब है। तो एकक कोष्ठिका की प्रकृति, तो बच्चों क्या पूछ रखा है, प्रकृति मतलब जेड। इतनी बातें बच्चों आपको समझ में आई। उन्होंने कुछ डाटा दे रखा है और आपसे कोष्ठिका की प्रकृति मतलब कोष्ठिका किस प्रकार की होगी, जेड का मान पूछ रखे हैं। प्रकृति मतलब अब बच्चों यदि हमें पता हो कि परमाणु की संख्या उसमें कितने सहभागित परमाणु हैं, कितने पार्टिसिपेट किए हैं, तो उसके बेस से बता सकते हो एक कोष्ठिका क्या होगी। तो आप बच्चों जानते हैं, एक फार्मूला हमने आपको बताया था, हम जानते हैं तो इन सब ने बच्चों हमने रिलेशन एक बताया था एम ए डी और जेड में क्या था बच्चों, डी बराबर मजना M into Z upon N A into बच्चों क्या ए क्यूब।
एन ए इंटू बच्चों ए क्यूब। आपको क्या चाहिए बताइए? आपको ये जेड चाहिए, यही आपको बच्चों जेड चाहिए। तो बच्चा ये जेड बराबर क्या होगा? तो जेड बराबर बच्चों यहाँ पर वन मान लिया तो ये यहाँ पर जाएगा बच्चों, तो क्या आ गया D into N A into A cube बटे यम बच्चा नीचे आ जाएगा और यहाँ पर आपको क्या आ गया, यम आ गया। तो वैल्यू रखिए, डी का मान बच्चों कितना है, दो दशमलव सात गुणे दस घाते तीन, तो दो दशमलव सात गुणे दस घाते तीन into N A. N A बच्चों क्या होती है, अवोगाद्रो संख्या होती है। क्या होता है बच्चों, अवोगाद्रो संख्या। और एन ए का बच्चों मान क्या होता है, इससे भी जानते रहिए। एन ए, एन ए अवोगाद्रो संख्या होती है जिसका मान छः दशमलव जीरो दो तीन गुणे दस घाते तेईस परमाणु होते हैं, तेईस परमाणु होते हैं। ये आते बच्चों आपको पता होना चाहिए। तो अवोगाद्रो संख्या हमने यहाँ पर लिखे तो क्या होगा, छः दशमलव जीरो दो तीन गुणे दस घाते तेईस। और बच्चों ए का, ए का मान क्या है, ए का मान बच्चों क्या है, चार दशमलव जीरो पाँच गुणे दस घाते माइनस दस का क्या बच्चों होल क्यूब। और बटे बच्चा क्या है, देखिए यम है मोलर द्रव्यमान, और मोलर द्रव्यमान बच्चों क्या है, दो दशमलव सात गुणे दस घाते माइनस दो। क्या इतनी बातें बच्चों समझ में आई? क्या इतनी बातें आपको समझ में आई? हाँ, अगर बच्चों इसको आप सॉल्व करेंगे, अगर बच्चों आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका जो जेड का मान आएगा वो कितना आएगा बच्चों, चार आएगा। जेड का मान बच्चों क्या आएगा, चार आएगा। अब चार आएगा तो बच्चों अभी एक कोष्ठिका क्या होगी, आपको पता है S C C, S C C में परमाणु का योगदान कितना होता है बच्चों, एक होता है। B C C, B C C में बच्चों कितना होता है, बी सी सी में कहाँ कहाँ होते हैं बच्चों, जो बॉडी सेंटर्ड होता है। एक तो बच्चों बी सी सी में कहाँ कहाँ होंगे आपको बता रखा है हमने पहले, जैसे ये बना दिया बच्चों, ये क्या आपका बी सी सी है। देखिए बच्चों प्रत्येक कोने पर हमने परमाणु को दिखाया और कोने के साथ साथ हमने कहाँ पर दिखाया, बीच में दिखा दिया। तो ये तो आपके एक परमाणु हो गए बच्चों, कोने पर कितने परमाणु, आठ हैं और उनका योगदान एक बटे आठ है और एक क्या बच्चों बीच में है, तो आठ से आठ कैंसिल, तो दो परमाणु। अगर दो परमाणु होंगे तो कौन सा होगा बच्चों, बीसीसी होगा। और एफसीसी बच्चों को पता है, एफसीसी के लिए क्या पता है बच्चों, एफसीसी के लिए आपको क्या पता है कि यही अगर आपके परमाणु सभी कोने पर हों, कहाँ पर बच्चों, सभी कोने पर हों, और कोने के अलावा बच्चों क्या प्रत्येक फलक पर हों, प्रत्येक फलक पर हो बच्चों, तो उसे हम क्या कहेंगे आपका बीसीसी कहेंगे, सॉरी एफसीसी कहेंगे। और एफसीसी में प्रत्येक कोने पर तो आठ परमाणु हैं और योगदान एक बटे आठ और छः फलक है, योगदान एक बटे दो, दो तीन छः आठ का नाम बच्चों आठ, तो कितना आ गया तीन एक चार, एक धन तीन मतलब चार परमाणु आ गया बच्चा। कितना परमाणु आ गया, चार परमाणु। और ये क्या, क्या बता रहे हैं, जेड का मान बच्चों इसको सॉल्व करने पर हमें क्या मिल जाएगा, जेड, तो ये कौन सी कोष्ठिका होगी बच्चों, एफ सी सी होगी।
क्या होगी बच्चों? एफसीसी होगी। क्या होगी? एफसीसी होगी। अगर बच्चों इन डाटा को आपको सॉल्व करने में प्रॉब्लम्स हो तो then you can share in chat box. बच्चों आप चैट बॉक्स में उसे शेयर कर सकते हैं, हम जरूर इसका रिप्लाई करेंगे। तो ठीक है बच्चों, ये आपका इंडेक्स का मतलब बच्चों आपको जो पार्ट निहित क्वेश्चन है वो खत्म होता है। अब हम आपका देखेंगे आंकिक बच्चों जो आपका दिया गया है एक्सरसाइज में, तो आइए उसे हम देखते हैं। ठीक है बच्चों, हम आपका अभ्यास स्टार्ट करेंगे और अभ्यास में आपका पूछ रखा है अक्रिस्टली पद को परिभाषित कीजिए और अक्रिस्टली ठोस के कुछ उदाहरण दीजिए। तो ये बात पता है बच्चों आपको कि ऐसे ठोस जिनके अवयवी कोण क्या होते हैं बच्चों, जिनके अवयवी कण, ऐसे ठोस जिनके अवयवी कोण कण लघु परासी होते हैं। क्या होते हैं बच्चों? लघु परासी होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? अक्रिस्टली ठोस कहते हैं। या हम कह सकते हैं ऐसे ठोस जिसमें अवयवी कण बच्चों अनियमित रूप से व्यवस्थित होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? अक्रिस्टली ठोस कहते हैं। तो आपने बच्चों ये पोर्शन थियरी में पढ़ रखा है, तो इसलिए हम आपको ये नहीं बता रहे हैं। तो देखिए बच्चों 1.12 से 1.12 इसने पूछा है कि कांच क्वार्ट्ज से किस प्रकार से भिन्न है। कांच क्वार्ट्ज से बच्चों क्या किस प्रकार से भिन्न है? तो आपको पता होना चाहिए बच्चों, कांच क्या है? एक अक्रिस्टली ठोस है। क्या है बच्चों? अक्रिस्टली ठोस है। और जबकि जो आपका क्वार्ट्ज होता है वो आपका क्या होता है बच्चों? क्रिस्टलीय ठोस होता है। क्या होता है आपका? क्रिस्टलीय ठोस होता है। और किन परिस्थितियों में कांच को क्वार्ट्ज में रूपांतरित किया जा सकता है? तो सबसे पहले आप जानिए बच्चों, आपने पढ़ पढ़ रखा होगा सिलिका एस आई ओ टू। क्या बच्चों? एस आई ओ टू। और जब S I two O two हम क्या करते हैं बच्चों, आपका सॉलिडिफिकेशन करते हैं तो किस में चेंज हो जाती है? क्वार्ट्ज में चेंज हो जाती है। और वही यदि बच्चों उसको क्या करें, गला दें, उसको क्या करें बच्चों, पिघलाएं। अगर उसको पिघलाएं और पिघला कर फिर सॉलिडिफिकेशन करते हैं बच्चों तो आपकी किस में चेंज होती है? आपकी वो अक्रिस्टली ठोस मतलब कांच के रूप में चेंज होती है, बदलती है। तो बच्चों क्वार्ट्ज क्या है आपका? क्वार्ट्ज एक अक्रिस सॉरी क्रिस्टली ठोस होता है जिसके जिसके अवयवी कण नियमित रूप से व्यवस्थित होते हैं।
ये बच्चों ये भी किसका रूप होता है? सिलिका, एस आई ओ टू। जबकि कांच एक अक्रिस्टलीय ठोस होता है, अक्रिस्टलीय ठोस होता है जिसके अवयवीकरण जिसके अवयवीकरण नियमित रूप से व्यवस्थित होते हैं, सॉरी जिसके अवयवीकरण बच्चों अनियमित रूप से अनियमित रूप से व्यवस्थित होते हैं। और बच्चों जो कांच है ना, ये भी किसका रूप है? ये भी बच्चों किसका रूप है? सिलिका का ही रूप है। ठीक है, क्या इतनी बातें बच्चों आपको समझ में आई? अब अगला हम आपके एक्सरसाइज का बच्चों क्वेश्चन लेते हैं। इसमें बच्चों इन्होंने कहा है कि निम्नलिखित ठोसों का वर्गीकरण आयनिक, धात्विक, आणविक या अक्रिस्टलीय में कीजिए। तो बच्चों आपको बताना है इसमें क्वेश्चन नंबर 1.3, इसे बच्चों निम्नलिखित में निम्नलिखित में आपको बच्चों बताना है आयनिक, निम्नलिखित में आयनिक, धात्विक, आयनिक, धात्विक, आणविक तथा तथा सहसंयोजक को ठोस तथा सहसंयोजक ठोस को वर्गीकृत वर्गीकृत कीजिए। बच्चों क्वेश्चन मैंने दे रखा है tetraphosphorus decaoxide P four O ten. अगला बच्चों दे रखा है पी फोर, सॉरी तो फर्स्ट बच्चा, अगला इन्होंने दे रखा है आपका ammonium phosphate N S four taken thrice P O four. और थर्ड बच्चों इन्होंने दे रखा है आपका सिलिकॉन कार्बाइड, और फोर्थ इन्होंने दे रखा है बच्चों आपका आई टू, और ये फिफ्थ दे रखा है बच्चों फाइव पी फोर, और सिक्स बच्चों ने क्या दे रखा है आपका प्लास्टिक, और ये बच्चों आगे इन्होंने दे रखा है सेवन नंबर ग्रेफाइट, और आगे बच्चों ने दे रखा है आपका पीतल। एट्थ नंबर बच्चों क्या दे रखा है आपका पीतल, और बच्चों फिर नाइन नंबर आपका क्या दे रखा है इन्होंने रुबिडियम आरबी। टेन बच्चों दे रखा है आपका एल आई बी आर, और इलेवन नंबर बच्चों दे रखा है इन्होंने एस आई। अब बच्चों ये जो क्वेश्चन हमने आपका लिखा है इसमें आपको आयनिक ठोस ढूंढना है, धात्विक ठोस ढूंढना है, आणविक ठोस तथा सहसंयोजक ठोस ढूंढना है। तो सबसे पहले बच्चों आप देखिए ये बच्चों क्या है, टेट्रा फास्फोरस डेका ऑक्साइड। क्या बच्चों, टेट्रा फास्फोरस डेका ऑक्साइड। तो बच्चों सबसे पहले यहाँ आपका आंसर में स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ बच्चों हम आपका लिखते हैं आणविक ठोस, कौन कौन से आपके अणु विद्यमान है यहाँ पर। तो सबसे पहले देख लीजिए बच्चों, ये पहला ही आपका पी फोर ओ टेन, ये बच्चों अब क्या है, आणविक ठोस है, पी फोर ओ टेन। अगला देखिए बच्चों, ये बच्चों आपका क्या है, आयनिक ठोस है, आणविक ठोस, आयनिक ठोस। अगला बच्चों आपका लिख रहे हैं धात्विक ठोस, आणविक, आयनिक, धात्विक, और बच्चों क्या सहसंयोजक ठोस।
तो बच्चों आणविक ठोस आपको पता चला पी फोर ओ टेन है, ठीक ना। और आयनिक ठोस बच्चों क्या है, N S four taken thrice P O four. ये क्या बच्चों आपका अमोनियम फास्फेट है। अगर आप इसको जल में डालेंगे बच्चों तो ये अपने आयनों के रूप में टूट जाएगा। किसमें टूटेगा, अमोनियम आयन और बच्चों क्या आपका फास्फेट आयन में टूट जाएगा। तो किसमें टूटेगा बच्चों, Ammonium ion N H four plus और बच्चों किसमें टूटेगा, पी ओ फोर और टू माइनस। इतनी ज़्यादा समझ में आया बच्चों आपको? ये आपका सॉरी सॉरी एक मिनट, फास्फेट आयन बच्चों, ये बच्चों किसमें टूटेगा आपका, एन एच फोर प्लस और P O four three minus के रूप में बच्चों क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। तो मतलब ये क्या है बच्चों आपका आयनिक ठोस है। अगला देखिए सिलिकॉन कार्बाइड एस आई सी, और एस आई सी बच्चों क्या है आपका सिलिकॉन कार्बाइड, ये भी किसमें जाएगा आपका, आणविक ठोस में ही जाएगा। और अगला बच्चों देखिए आई टू, ये भी किसमें जाएगा आपका, आणविक ठोस। अगला देखिए बच्चों फास्फोरस पी फोर भी किसमें जाएगा, आणविक ठोस। प्लास्टिक बच्चों, प्लास्टिक बच्चों किसमें जाएगा आपका, सहसंयोजक ठोस। प्लास्टिक किसमें जाएगा बच्चों आपका, सहसंयोजक ठोस में जाएगा। और बच्चों इसके बाद देखिए बच्चों ग्रेफाइट, ग्रेफाइट बच्चों क्या होता है, सहसंयोजक ठोस, ग्रेफाइट। और पीतल, पीतल बच्चों क्या होता है, कुंजन। ये क्या बच्चों आपका धात्विक ठोस। और अगला देखिए बच्चों रूबिडियम, ये भी एक धातु है, तो ये बच्चों धात्विक ठोस। लिथियम ब्रोमाइड, ये बच्चों क्या है आपका आयनिक ठोस। और अगला बच्चों सिलिकॉन है, ये भी क्या होगा आपका धात्विक ठोस। तो क्या बच्चों इतनी बातें आपको समझ में आई? ये जो हमने यहाँ पर, क्या बच्चों आपको इतनी बातें समझ में आई? यहाँ पर बच्चों एक चीज़ आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर हम जो आपका सिलिकॉन लिखा है बच्चों क्या है आपका एक अधातु होता है। एक बच्चों क्या होता है आपका अधातु होता है, इसलिए आप इसको किसमें डालिएगा, यहाँ पर रखिएगा, ठीक ना। तो ये बच्चों आपकी क्या रहा, हमने आणविक ठोस, आयनिक ठोस और धात्विक और सहसंयोजी, सहसंयोजक ठोस मतलब सहसंयोजक ठोस हमने आपको क्या करा बच्चों वर्गीकृत कर दिया। और बच्चों एक देखिए आपके क्वेश्चन में देखा है, लिख रखा है अक्रिस्टली ठोस। तो अक्रिस्टली ठोस अगर बच्चों आप देखेंगे तो हम प्लास्टिक को क्या मान सकते हैं आपका अक्रिस्टली ठोस। इसे हम क्या कर देंगे बच्चों आपका अक्रिस्टलीय ठोस।
इसे बच्चों ध्यान दीजिएगा, हो सकता है किसी बुक में आपको इसे क्या मिले, आपको अक्रिस्टलीय ठोस का कहे तो आपका ये क्या बच्चों एक अक्रिस्टलीय ठोस है। अगर आपको कुछ नहीं दिया, अक्रिस्टलीय ठोस नहीं दिया, तो इसे हम सहसंयोजक ठोस में क्या करेंगे, रख देंगे। तो ये बच्चों आपका क्या रहा, क्लासिफिकेशन रहा कि आपके जो दिए गए कंपाउंड हैं, जो आपके एलिमेंट हैं, इसमें से कौन सा धात्विक होगा, कौन सा आयनिक होगा और कौन सा सहसंयोजी और कौन सा आपका क्या होगा बच्चों, आणविक ठोस होगा। अगला क्वेश्चन बच्चों आपसे कह रहा है कि उपसहसंयोजन संख्या क्या होती है। तो इसके बारे में आपको पता है बच्चों, उपसहसंयोजन संख्या क्या होती है। कोई भी परमाणु, कोई भी परमाणु जितने निकटवर्ती परमाणु को छूता है या जितने निकटवर्ती परमाणु के संपर्क में रहता है उसे क्या कहते हैं, उपसहसंयोजन संख्या कहते हैं। बच्चों इन्होंने यहाँ पूछ रखा है अगला क्वेश्चन आपसे कि 1.4 इसमें उपसह, उपसहसंयोजन संख्या। तो उपसहसंयोजन संख्या बच्चों इसको पहले भी हमने आपको बता रखा है कि उपसहसंयोजन संख्या बच्चों क्या होती है। कोई भी परमाणु, कोई भी अवयवी कण जितने निकटवर्ती परमाणु के संपर्क में रहेगा वह उसकी क्या होगी, उपसहसंयोजन संख्या होगी। जैसे बच्चों यहाँ पर हमने लिया, यहाँ पर बच्चों एक निविड़ संकुलन हमने किया, यहाँ बच्चों हमने क्या किया, एक निविड़ संकुलन किया और यहाँ बच्चों आप ध्यान दीजिए कि यह परमाणु जैसे सेलेक्ट कर लिया इस परमाणु को, तो ये कितने निकटवर्ती परमाणु के संपर्क में बच्चा, कितने निकटवर्ती परमाणु के संपर्क में है, तो आप इसको देखेंगे, देखिए बच्चों इसके संपर्क में हाँ, इसके संपर्क में हाँ, इसके और इसके, तो इसे बच्चों मिला दीजिए, तो ये बच्चों क्या बना, एक आपका क्या बना, वर्ग बना। तो और कितने परमाणु के संपर्क में बच्चा, चार, कितने, चार, तो ये इसकी उपसहसंयोजन संख्या होगी। तो उपसहसंयोजन संख्या बच्चों क्या है, कोई क्या बच्चों, कोई परमाणु, कोई परमाणु जितने, कोई परमाणु जितने जितने परमाणुओं के संपर्क में रहता है, जितने परमाणुओं के संपर्क में रहता है वह उसकी, वह उसकी उपसहसंयोजन संख्या, वह उसकी उपसहसंयोजन संख्या कहलाती है। ठीक है बच्चों, जैसे यहाँ पर हमने क्या किया था आपका, एक हमने बच्चों क्या द्विविमी निविड़ संकुलन किया था, और ये क्या बच्चों वर्ग वर्गीय द्विविमी निविड़ संकुलन है। इसमें देखिए ये कितने संपर्क बच्चों, चार के हैं, तो इसकी उपसंयोजन संख्या कोऑर्डिनेशन नंबर क्या आएगा बच्चों, चार आएगी। जैसे बच्चों यहाँ देखिए हमने एक का क्या नहीं बच्चा आपका एक विमी निविड़ संकुलन किया बच्चों, इसके बाद इनके गर्त में हमने परमाणु को रखा तो आपकी क्या होगी, द्विविमी निविड़ संकुलन हो गया। बच्चों ध्यान दीजिएगा यहाँ पर इनकी गर्त में हमने रखा तो आपका क्या हो गया बच्चों, द्विविमी निविड़ संकुलन हो गया, क्योंकि ये आपके एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दोनों में बच्चा स्थित है, दोनों में एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दोनों में स्थित है बच्चा, इसलिए हमने इसे क्या कह दिया, द्विविमी निविड़ संकुलन कह दिया, ठीक ना। अब बच्चों अब ध्यान दीजिए कि अगर इसी परमाणु को हमने सेलेक्ट कर लिया तो ये कितने के संपर्क बच्चा आप खुद बताइए, ये इन दोनों के संपर्क में है, इन दोनों के संपर्क में है, ये देखिए ये बच्चों आप बनाएंगे तो ये टच करेगा, ठीक ना, इन दोनों के संपर्क में और ये इन दोनों के। तो देखिए बच्चों इसको मैंने क्या मिला दिया, मिला दिया, इसको अटैच कर दिया, तो क्या नाम आपका षटकोणी बना, क्या नाम बच्चा, षटकोणी, षटकोणी संरचना बनी बच्चों। तो ये कितने परमाणु के संपर्क में बच्चों, छः के, तो आपके जो कोऑर्डिनेशन नंबर निकल के आएगी बच्चों क्या आएगी, छः आएगी। तो यहाँ पर ये कितने परमाणु के संपर्क में, चार, तो कोऑर्डिनेशन नंबर बच्चों क्या आएगी, चार आएगी। जैसे हमने दो परमाणु बनाया, तीन बच्चों बना दिए, तो ये कितने के संपर्क में बच्चों, ये कितने के संपर्क में है, दो के बच्चों ना, ये कितने के संपर्क में बच्चों, दो के संपर्क में है। तो इसको आप क्या कहेंगे, इसको बच्चों आप क्या कहेंगे, इसकी उपसंयोजन संख्या दो होगी। क्या इतनी बातें समझ में आई बच्चों? ठीक है बच्चों, आपका लेक्चर आज हम यहाँ पर एंड करते हैं, फिर अगले दिन आपका लेक्चर यहाँ से आगे कंटिन्यू होगा। तब तक के लिए बच्चों जय हिंद, जय भारत।